जी हाँ दोस्तो हमारे भारती मौसम बिज्ञान विभाग ने मौसम को ले करके सबसे बड़ी चतावनी सबसे बड़ा अलर्ड जारी किया है दोस्तो बता दें कि अगले दो दिन में यूपी में कई जगों पर बारिस और ओले के असार है मौसम बिभाग ने चतावनी को दे करके अलर्ड कर दिया है और इसके लाओं दोस्तो बता दें कि और भी राज्यों और जिलों में हमारे भारती मौसम बिज्ञान विभाग ने मौसम को ले करके अलर्ड किया है दूआ ये इस वीडियो के अंदर हम आपको मौसम के बारे में संप्रोड जानकारे बिस्तार से बताएंगे अगर आप भारत के चाय कहीं से भी हमारा यह वीडियो देख रहे हैं तो एकदम अंत तक देखते रहेगा दोस्तों सबसे पहले हमारे उत्तर प्रदेश में मौसम का मिजाज लगतार बदलता जा रहा है हमारे भारती मौसम भीज्यान भिभाग आयमडी ने हमारे उत्तर प्रदेश के ऐसे कई जिलो और कई प्रदेश को अलर्ड किया है दोस्तों बतादें कि हमारे उत्तरप्रदेश में कई जगाँ पर बारिस और ओला बृष्टी गिरा है जिसकी वज़र से हमारा 13 फर्वरी दुवरिश को मौसम पूरा दिन बेकार रहा है दोस्तों बता दें कि उत्तर प्रदेश के लखनव में फिलाल बातलों की आवाजाई है और साथी साथ बूधा-बूधी होने के भी आसंका है इसके लाएं दोस्तों मौसम एक बार फिर से बदल रहा है और बता दें कि बंगाल की खाड़ी और अरब सागर के ऊपर हावा को द उत्तर प्रदेश के लखनव को सबसे जादा बारिस का अलट किया है क्योंकि लखनव में अभी बादलों की आवाजाहिल लगी है और आगे भी ऐसे ही लगी रह सकती है इसलिए हमारे भारती मौसम विज्ञान विभागने उत्तर प्रदेश के लखनव को सबसे जादा अलट क और इसके साथी साथ दोस्तों बता दें कि हमारे भारती मौसम विज्ञान विभागने हमारे पसिम बंगाल बिहार और इसके लामा दोस्तों बता दें कि बैंगलूरू और साथी साथ गोवा को भी मौसम कुले करके अलट किया है और इसके लामा हमारा एक राश्टी राजधा दिल्ली है जहाँ पर बहुत ही जादा अगले 24 गंटों के दोरान में बूदा बूदी और हल्की सी मध्यम बारी सोने का असंका है तो ऐसे में आप इस समय किस राज्य से हैं हमें नीचे कमेंट सक्षन में अपने राज्य की नाम बता दीजेगा ताकि अगर आप उत्तर सरिकार्डिंग कोई भी डाउट या कोई बेगराब सवाल अब भी करना चाहते हैं तो आप हमें इसी वीडियो के नीचे सीधा कमेंट करके पूछ सकते हैं तो चलिए मिलते हैं एक और वीडियो में एक और नई जानकारी में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत